हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे ग्रैंड लीग की टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर, जो कि आईपीएल का अगला मुकाबला Sunrisers Hyderabad versus Chennai Super King के बीच खेला जाएगा। इसके लिए तो दोस्तों गौर कीजिएगा, ये जो मुकाबला है राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम हैदराबाद में खेला जाएगा, जो कि दोस्तों एसआरएच की होम ग्राउंड रहेगा। और इसी होम ग्राउंड पर दोस्तों हैदराबाद की टीम जब पिछला मुकाबला खेली थी तो दो सौ सतहत्तर रन की टारगेट दी थी। मतलब साफ है कि दोस्तों इस ग्राउंड पर हैदराबाद की टीम बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस करती है। और इस मुकाबले में दोस्तों आप सभी को बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजन हो रही होगी, खास करके बैटिंग सेक्शन में प्लेयर्स को सिलेक्ट करते समय, क्योंकि दोनों टीम्स के बैट्समैन बहुत ही अच्छे फॉर्म में है, भले ही दोस्तों दोनों टीम्स अपना पिछला मुकाबला हार कर आ रही हो। और इस मुकाबले में आप सभी लोग बड़ी गलती ये कर रहे हैं कि दोस्तों आप लोग हेनरिच क्लासन को कैप्टन वाइस कैप्टन कर रहे होंगे, ट्रेविस हेड नहीं तो रचिन रविंद्रा को। लेकिन मैं आपको बता दूं कि इस मुकाबले में जो ड्रीम टीम रहेगी उसमें दोस्तों इन सारे प्लेयर्स कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं रहेंगे। तो कौन से ऐसे प्लेयर्स रहेंगे इस मुकाबले में जिनको बहुत ही कम लोगों ने लिया है और वो आप लोग इस मुकाबले में ग्रैंड लीग जिताएंगे, उनके ऊपर भी डिटेल में बात करेंगे। तो पहले बात कर लेते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन से। तो यहाँ पर आप सभी को दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, हेनरिच क्लासन और एम एस धोनी। तो एम एस धोनी का तो दोस्तों आप सभी को पता है कि बैटिंग ऑर्डर इतना ज़्यादा नीचे है कि दोस्तों इनको बहुत ही कम मुकाबले में मौका मिलता है। और पिछले मुकाबले में दोस्तों सैंतीस रन not out बनाए थे, लेकिन फिर भी हम लोग इनके ऊपर फोकस नहीं करेंगे क्योंकि दस मुकाबले में दोस्तों इनको मात्र दो ही मुकाबले में बैटिंग मिलती है। तो हेनरिच क्लासन को लेकर चलेंगे, जो कि इस ग्राउंड पर दोस्तों जब पिछला बार खेले थे तो बहुत ही शानदार बैटिंग किए थे। और बैटिंग सेक्शन से अब बात करें तो यहाँ पर हम लोग सबसे पहले ट्रेविस हेड को लेंगे, क्योंकि दोस्तों इस ग्राउंड पर इनका परफॉर्मेंस बहुत ही बेहतरीन रहा था पिछला मैच में। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हम लोग रचिन रविंद्रा को लेकर चलेंगे, जो कि दोस्तों पिछले मुकाबले में तो फ्लॉप हो गए हैं, लेकिन ओवरऑल इस सीजन का परफॉर्मेंस इनका बहुत ही बेहतरीन रहा है। और अगर आप लोग ग्रैंड लीग जीतना चाहते हैं तो आपको दो चार प्लेयर्स आपको अपनी टीम में ऐसे रखने हैं जिनको बहुत ही कम लोगों ने लिया है, ताकि वो सारे प्लेयर्स आपको अच्छा खासा पॉइंट्स दे। तो आप उसी हिसाब से दोस्तों यहाँ पर हम लोग टीम बनाकर चलेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, नीचे से दोस्तों यहाँ पर हम लोग अभिषेक शर्मा को लेकर चलेंगे, जो कि कंटिन्यूअस इस मुकाबले में अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, इस सीजन में बहुत ही अच्छा पॉइंट्स दे रहे हैं। नीचे से दोस्तों हम लोग यहाँ पर चेन्नई की तरफ से ऋतुराज गायकवाड़ को लेंगे, क्योंकि इनको ज़्यादा कोई नहीं लिए हैं। और क्यों नहीं लिए हैं, क्योंकि दोस्तों इस सीजन दो मुकाबले में फ्लॉप हो चुके हैं, तो बहुत ही ज़्यादा चांसेस है कि दोस्तों इस मुकाबले में अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे, क्योंकि ये ऐसे प्लेयर्स हैं जिनको आप लोग ज़्यादा देर खामोश देख नहीं सकते हैं। नीचे से बात करें तो दोस्तों यहाँ पर हम लोग शिवम दुबे को ना लेकर अजिंक्य रहाणे को लेंगे, क्योंकि मैंने आपको बताया कि आपको तीन चार ऐसे प्लेयर्स को लेकर चलना है दोस्तों अपनी ग्रैंड लीग की टीम में जिनको बहुत ही कम लोग लिए हैं और वो अच्छे फॉर्म में हो। जैसे दोस्तों अजिंक्य रहाणे का पॉइंट्स देखा जाए तो यहाँ पर आप लोग पॉइंट्स देख सकते हैं, पॉइंट्स सेलेक्ट करके कि अजिंक्य रहाणे का दोस्तों पॉइंट्स अभी तक तीन मुकाबले में 125 पॉइंट दिए हैं और शिवम दुबे दोस्तों एक सौ बावन पॉइंट दिए हैं। और यहाँ पर ऋतुराज गायकवाड़ मात्र छियानवे पॉइंट दिए हैं, लेकिन फिर भी गायकवाड़ को बहुत ही ज़्यादा लोगों ने लिया है। तो दोस्तों आपको ऐसे ऐसे प्लेयर्स को, को सेलेक्ट करना है जिनको बहुत ही कम लोगों ने लिया है। जैसे अजिंक्य रहाणे को मात्र तीस परसेंट लोग लिए हैं, लेकिन इनका पॉइंट आप लोग देख सकते हैं कितना ज़्यादा है। तो यहाँ पर हम लोग अजिंक्य रहाणे को लेकर चलेंगे। और इस मुकाबले में दोस्तों यहाँ पर आप लोग मयंक अग्रवाल को भी लेकर चलिएगा, जो कि अभी हम लोग आगे ग्रैंड लीग की टीम में जानेंगे।
तो दोस्तों फिलहाल यहाँ पर मैं पांच बैट्समैन को लेकर चल रहा हूँ। अब ऑलराउंडर सेक्शन से बात करें तो दोस्तों यहाँ पर देखा जाए तो अभी तक दोस्तों शहबाज अहमद दोस्तों बहुत ही ज़्यादा पॉइंट दे चुके हैं, 112 पॉइंट, और मात्र इनको 14% लोग लिए हैं। तो दोस्तों इनको भी आपको ग्रैंड लीग की टीम में ज़रूर लेकर चलना है और कैसे लेना है वो भी हम लोग आगे ग्रैंड लीग की टीम में जानेंगे। फिलहाल दोस्तों यहाँ पर हम लोग लेकर चलेंगे ऑलराउंडर सेक्शन से डेरी मिचेल को, जो कि दोस्तों बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग करेंगे और अभी तक बहुत ही अच्छे फॉर्म में हैं। और जो तीन मुकाबला हुआ है दोस्तों, तीनों मुकाबला में ये ड्रीम टीम में शामिल थे। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं इनके नाम पर क्लिक करके तीनों मुकाबला जो यहाँ पर हुआ है दोस्तों, तीनों मुकाबला में ये ड्रीम टीम में शामिल हैं और एक मुकाबले में बॉलिंग से विकेट भी लिए हैं, तो इनको यहाँ पर लेकर चलेंगे। और हैदराबाद की तरफ से एडन मार्करम को, जो कि दोस्तों बहुत ही शानदार तीन मुकाबले में 119 पॉइंट दे चुके हैं। तो यहाँ पर हम लोग रविंद्र जडेजा को नहीं लेंगे क्योंकि अभी तक इस सीजन बॉलिंग में उतने अच्छे परफॉर्मेंस नहीं किए हैं और आप लोग को शहबाज अहमद को कैसे लेना है वो भी हम लोग आगे जानेंगे। अब बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो यहाँ पर जो सबसे बड़ी न्यूज़ ये निकल कर आ रही है, जो कि बहुत ही ज़्यादा लोगों को अभी तक नहीं पता है, कि यहाँ पर मुस्तफिजुर रहमान इस मुकाबले में आपको खेलते हुए नहीं दिखेंगे क्योंकि अपना दोस्तों ड्यूटी, जो कि इनका होम ड्यूटी कह सकते हैं, अपने देश के साथ खेलने चले गए हैं, जो कि टी ट्वेंटी मुकाबला है। तो दोस्तों ये दो तीन दो तीन मुकाबले अभी अवेलेबल नहीं रहेंगे, तो इनको आपको बिल्कुल भी नहीं लेना है। तो यहाँ पर हम लोग एम पथिराना को सबसे पहले लेंगे, जो कि बहुत ही अच्छे फॉर्म में है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हम लोग पैट कमिंस को लेकर चलेंगे और दीपक चहर को। दीपक चहर को मैं क्यों ले रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों मात्र इनको 18% लोग लिए हैं और अभी तक दो मुकाबले में अभी फ्लॉप हो चुके हैं। तो यहाँ पर दोस्तों इस टीम में मैं मयंक अग्रवाल को नहीं ले रहा हूँ, आप लोग गौर कर रहे होंगे तो, तो मयंक अग्रवाल का दोस्तों ओपनिंग आते हैं बैटिंग करने, और मैं ये सोच रहा हूँ कि मयंक अग्रवाल को दीपक चहर आउट करेंगे क्योंकि दीपक चहर पावर प्ले में बैटिंग करते हैं। तो आप लोग यहाँ पर टीम कॉम्बिनेशन देख ही सकते हैं और नीचे से दोस्तों कौन कौन से ऐसे प्लेयर्स रहेंगे उनके बारे में भी अभी आगे जानेंगे। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर कैप्टन और वाइस कैप्टन के ऊपर। तो सभी लोग दोस्तों यहाँ पर क्या कर रहे होंगे कि रचिन रविंद्रा को कैप्टन कर रहे होंगे, हेनरिच क्लासन को कैप्टन कर रहे होंगे और दोस्तों ट्रेविस हेड को कैप्टन कर रहे होंगे अपनी टीम में। लेकिन दोस्तों अगर आप लोग को ग्रैंड लीग जीतना है तो आप लोग कोशिश ये कीजिएगा कि जो भी प्लेयर्स को सभी लोग मतलब पूरा दुनिया कैप्टन कर रही है आपको उनको कैप्टन नहीं करना है। और आप लोग रिसेंट के मैचेस में भी जाकर देख सकते हैं कि जिन भी प्लेयर्स को बहुत ही ज़्यादा लोगों ने लिया है और जो दोस्तों प्लेयर्स पिछले मुकाबले में अच्छा परफॉर्मेंस किए हैं वो दोस्तों 95% चांस रहता है कि फ्लॉप हो जाएंगे और ड्रीम टीम जो निकल कर आएगी उसमें दोस्तों कैप्टन वो नहीं रहेंगे। तो आपको कौन से प्लेयर्स पर कैप्टन करना है, जैसे दोस्तों यहाँ पर ऋतुराज गायकवाड़ होंगे, लगातार दोस्तों फ्लॉप चल रहे हैं, ऐसा बात नहीं है कि ओपनिंग नहीं करेंगे, ओपनिंग आएंगे तो यहाँ पर हम लोग इनको कैप्टन लेकर चलेंगे जिनको मात्र 5% लोग कैप्टन बनाए हैं। और वाइस कैप्टन यहाँ पर हम लोग सेफ रखेंगे ट्रेविस हेड। ट्रेविस हेड की जगह पर आप लोग vice captain Heinrich Klaasen safe option लेकर चल सकते हैं। लेकिन कैप्टन मेरे हिसाब से ग्रैंड लीग के लिए ऋतुराज गायकवाड़ इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि इनको एक तो बहुत ही कम लोग लिए हैं और कैप्टन भी बहुत ही कम लोग बनाए हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी पूरी डिटेल यहाँ पर समझ में आ रही होगी। और फाइनल टीम के लिए आप सभी लोग Telegram पर जल्द से जल्द जुड़ जाएगा दोस्तों, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। और अब बात कर लेते हैं इस टीम की प्रीव्यू, फिर उसके बाद आगे सारी ग्रैंड लीग की टीम के ऊपर। तो दोस्तों ये रहेगी हमारे यहाँ पर टीम की प्रीव्यू, जो कि मैंने यहाँ पर ऋतुराज गायकवाड़ को कैप्टन किया, वाइस कैप्टन यहाँ पर ट्रेविस हेड को कर रहा हूँ।
चेन्नई की तरफ से मैंने ओपनर्स पर फोकस किया, रचिन रविंद्र, अजिंक्य रहाणे को मैंने लिया शिवम दुबे की जगह पर, और यहाँ पर मैं मयंक अग्रवाल को नहीं ले रहा हूँ क्योंकि दोस्तों मैंने यहाँ पर दीपक चहर को लिया, ये सोचते हुए कि मयंक अग्रवाल को स्टार्टिंग में ही आउट कर देंगे। और दो ऑलराउंडर मार्करम और यहाँ पर डेरी मिचल को मैं लिया हूँ, और बॉलर्स में पैट कमिंस, एम पथिराना और दीपक चहर को मैंने लिया। ये जो मेरी पूरी पहली ग्रैंड लीग की टीम है ये दोस्तों बैट्समैन को फेवर करते हुए आप लोग टॉप गौर कर रहे हो कि मैंने टॉप ऑर्डर के सारे प्लेयर्स को यहाँ पर लिया हुआ है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इसके बाद दूसरी टीम के ऊपर, जो कि दोस्तों हमारी यहाँ पर मिडल ऑर्डर को फेवर करते हुए टीम रहेगी। और ये जो हमारी पूरी टीम है ये दोस्तों मैंने ये सोचकर बनाया है कि दोनों टीम्स की तरफ से अगर ओपनर्स जल्दी आउट हो जाते हैं तो कैसे परफॉर्मेंस रहेगी टीम्स की और क्या कॉम्बिनेशन रहना चाहिए, क्योंकि दोनों टीम्स में देखा जाए तो दोस्तों 20 मुकाबले हुए हैं आपस में, और 20 में से दोस्तों 15 मुकाबले चेन्नई जीती है और मात्र 5 मुकाबले हैदराबाद जीती है। तो लगभग 3 गुना मुकाबले चेन्नई जीती है। तो हैदराबाद का परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं रहता है, लेकिन इस बार हैदराबाद की बिल्कुल नई टीम है, नए नए प्लेयर्स आए हैं, तो कांटे की टक्कर देखने को मिलेगी। तो ये जो टीम है मेरी, इस टीम में मैं ना ही मैंने दोस्तों ट्रेविस हेड को लिया है, ना ही दोस्तों मैंने ऋतुराज गायकवाड़ को लिया है। चलिए मैं आपको समझाता हूँ। ट्रेविस हेड को मान के चलिए दोस्तों नब्बे परसेंट लोग लिए हैं, तो मान के चलिए दोस्तों Travis Head by chance out हो जाते हैं तो आप बचे हुए दस परसेंट लोगों में रहिएगा जो कि दोस्तों ट्रेविस हेड को ना लेकर उनकी जगह पर कोई और प्लेयर को लेंगे जो कि दोस्तों आपको ट्रेविस हेड से ज़्यादा पॉइंट देंगे। तो आप लोग सोच ही सकते हैं कि कितना जल्दी आपकी टीम ऊपर आएगी, रैंक करेगी। तो उसी आधार पर दोस्तों मैंने यहाँ पर कैप्टन किया है हेनरिच क्लासन को, वाइस कैप्टन यहाँ पर मैं दीपक चहर को कर रहा हूँ, क्योंकि मैं ये सोच रहा हूँ कि दीपक चहर आते के साथ ही ट्रेविस हेड को आउट कर देंगे। फिर दोस्तों मैंने मयंक अग्रवाल को लिया है। तो इस टीम में आप लोग देख सकते हैं कि मैंने कौन कौन से ऐसे प्लेयर्स को लिया है जिनको बहुत ही कम लोग लिए हैं, जैसे मयंक अग्रवाल हो गए, इनको बहुत ही कम लोग लिए हैं, अजिंक्य रहाणे हो गए। फिर दोस्तों बॉलिंग में भुवनेश्वर कुमार, दीपक चहर और दोस्तों मैंने यहाँ पर चार ऐसे प्लेयर्स को लिए हैं जो कि दोस्तों बहुत ही कम लोगों ने लिया है। इसीलिए दोस्तों मैंने यहाँ पर कैप्टन बिल्कुल सेफ रखा है हेनरिच क्लासन, क्योंकि ये जो मेरी टीम है पूरी मिडल ऑर्डर को फेवर करते हुए है। और मिडल ऑर्डर से मैंने यहाँ पर अजिंक्य रहाणे को लिया है, शिवम दुबे को लिया है, और यहाँ पर दोस्तों अभिषेक शर्मा, क्लासन और यहाँ पर मैंने मार्करम को लिया, और चारों मैंने यहाँ पर फास्ट बॉलर को लेकर चल रहा हूँ। और ये जो मेरी पूरी टीम है दोस्तों मिडल ऑर्डर को फेवर करते हुए और बॉलर्स को फेवर करते हुए है। और यहाँ पर फिर भी मैं पांच बैट्समैन लेकर चल रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों इस ग्राउंड पर पिछला मुकाबला में बैट्समैन को मदद मिली थी, तो उसी आधार पर यह भी मेरी टीम रहने वाली है। क्योंकि ऐसा नहीं है कि टॉप ऑर्डर के प्लेयर्स ही अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे, नीचे आकर जो प्लेयर्स हैं वो भी अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं। अब दोस्तों इसके बाद बात कर लेते हैं तीसरी टीम के ऊपर। तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया कि हेड टू हेड में चेन्नई दोस्तों तीन गुना ज़्यादा मुकाबला जीती है हैदराबाद के खिलाफ। तो ये जो मेरी पूरी टीम रहेगी दोस्तों चेन्नई का फेवर करते हुए रहेगी। और यहाँ पर मैं कैप्टन बना रहा हूँ रचिन रविंद्रा को और वाइस कैप्टन मैं एम पथिराना को बना रहा हूँ। ये सोचकर मैं टीम बना रहा हूँ कि चेन्नई दोस्तों वन साइडेड मुकाबला जीतेगी, इसलिए चेन्नई की तरफ से एम पथिराना को मैंने लिया है, दीपक चहर को और देश पांडे को। तीन मैंने फास्ट बॉलर लिया है चेन्नई की तरफ से और एक मैंने स्पिनर रविंद्र जडेजा को लिया है। तो लगभग दोस्तों मैंने यहाँ पर सोलह ओवर कवर कर लिया हूँ, क्योंकि सभी बॉलर चार चार ओवर कराएंगे तो चार इंटू दोस्तों चार आप सभी का पता ही है सोलह हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर सोलह ओवर हो गया। उसके बाद मैं ये सोच रहा हूँ कि टॉप ऑर्डर के चेन्नई के प्लेयर्स अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे, तो रचिन रविंद्रा को मैंने कैप्टन किया और अजिंक्य रहाणे को मैं ले रहा हूँ और यहाँ पर ऋतुराज गायकवाड़ को। तो जाहिर सी बात है अगर चेन्नई के प्लेयर्स अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे तो हैदराबाद के प्लेयर्स फ्लॉप हो जाएंगे, इसलिए मैं मिडल ऑर्डर से क्लासन को ले रहा हूँ, केवल एक ओपनर ट्रेविस हेड, फिर मार्करम और केवल एक बॉलर पैट कमिंस को लिया हूँ। तो ये जो मेरी पूरी टीम है दोस्तों पूरी चेन्नई को फेवर करते हुए रहेगी। अब इसके बाद बात कर लेते हैं चौथी टीम। तो चौथी टीम बिल्कुल अपोजिट कॉम्बिनेशन है, पूरी हैदराबाद को फेवर करते हुए है। हैदराबाद की तरफ से मैंने यहाँ पर छः प्लेयर लिया है। मयंक अग्रवाल को मैं कैप्टन कर रहा हूं, जिनको मात्र दोस्तों 0.5% लोग कैप्टन किए हैं, और वाइस कैप्टन भुवनेश्वर कुमार को। और यहां पर मैं मयंक मार्कंडे और पैट कमिंस को ले रहा हूं। ऑलराउंडर मेरे दोनों चेन्नई की तरफ से रहेंगे, ऋतुराज डेरिल मिचेल और रविंद्र जडेजा। और केवल मैं एक ओपनर ले रहा हूं दोस्तों चेन्नई की तरफ से, यहाँ पर ऋतुराज गायकवाड़, बाकी मैंने एम एस धोनी को लिया है और शिवम दुबे को। और हैदराबाद की तरफ से मैंने टॉप के प्लेयर्स पर ही फोकस किया है, क्योंकि मैं ये सोच रहा हूँ कि हैदराबाद के टॉप के प्लेयर्स अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे और चेन्नई के टॉप के प्लेयर फ्लॉप होकर मिडल ऑर्डर के प्लेयर्स अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे। तो ये दोस्तों मेरी जो पूरी टीम रहेगी पूरी हैदराबाद को फेवर करते हुए रहेगी। तो इस वीडियो में दोस्तों बस इतना ही, और अगर आपको हमारी एनालिसिस अच्छी लगी हो, वीडियो अच्छा लगा हो, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों आप सभी का वीडियो देखने के लिए।